हाली में रश्मी देशाई उमर्याज को लेकर काफी चर्चा में थी बिग बॉस से निकलते ही रश्मी देशाई आसिम, हिमानशी, उमर्याज के साथ मस्ती करती दिखी थी इस पीश लोगों ने उनकी नस्दी क्या भी देखी इनकी जोड़ी लोगों को खूब पसंद आई बिग बॉस के अंदर रश्मी और अरहान का सीरियस अफ्यर भी दिखेया गया था लेकिन जब रश्मी को पता चला कि अरहान ने उन्हें धोका दिया तब वो पूरी तरह से टूट गई थी रश्मी के इस अकेले पन को उनके राखी भाई मरान जैन ने उन्हें समझा मरान ने उनसे उसी वक्त मिलना चाहा लेकिन बिग बॉस की बज़े से मरान रश्मी से मिल नहीं पाए एक इंटरव्यू में मरान ने रश्मी से मिलने की बात बताई थी रश्मी से मिलकर मरान जैन ने अरहान के बारे में बात की हलाकि रश्मी बिग बॉस से निकलते ही अरहान को लेकर बात क्लियर कर चुकी नी और उन्होंने कहा भी था कि अब वो अरहान को लेकर कोई रिष्टा नहीं रखना चाहती है वहीं रश्मी उमर को भी दोस्त मानती है और उनसे भी आगे का रिष्टा नहीं बढ़ाना जाती है आपको बताते शिद्धार शुकला भी रश्मी को पसंद करते थे लेकिन इनका रिष्टा भी आगे नहीं बढ़ा सीरियल दिल से दिल तक में रश्मी और सिधार्थ ने पती पतनी का रोल किया था ऐसे में लोग सिधार्थ को रश्मी का ओफियर पती मानते हैं और बिग बॉस में सिधार्थ और आसिम की कड़ी दुश्मनी तो हर किसी ने देखी लेकिन बिग बॉस में रश्मी अपने पती के दुश्मन यानि आस्सिम के सपोर्ट में ही रही फिलाल तो रश्मी अपने दोस्तों और परिवार बालों के साथ टाइम स्पेंड कर रही है